हेलो नमस्कार, मैं पूर्वांग, बहुत बहुत स्वागत है आपका AabhaOnlineAcademy में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे history class six chapter number तीन आरंभिक नगर के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। हम स्टार्ट करते हैं हड़प्पा की कहानी से। हड़प्पा जिसकी खोज 1920 के आसपास हुई थी। 1920 में दयाराम सहनी के द्वारा इसको खोजा गया था और 1921 में जो है 1921 में जो है मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी रखाल दास बनर्जी द्वारा। हम देखेंगे मैप पे कि हड़प्पा है कहाँ। यहाँ पे हड़प्पा आपको रावी नदी के तट पे दिखेगा, यहाँ पे हड़प्पा, और जो मोहनजोदड़ो है यहाँ पे सिंधु नदी के तट पे दिखेगा। हड़प्पा की कहानी की बात करते हैं। हड़प्पा को हम कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं, हड़प्पा को हम नगरीय सभ्यता भी कहते हैं। लगभग डेढ़ सौ साल पहले की बात है, जब पंजाब में रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, पंजाब में रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी इस एरिया में, तो वहाँ के इंजीनियरों ने पास में खड़े एक खंडहर देखा और वहाँ से हज़ारों की संख्या में ईंट निकाली, जिससे क्या हुआ कि उस खंडहर के बहुत से इमारत थे वो नष्ट हो गए। उसके 80 साल बाद यहाँ पे वो रेलवे लाइन बिछा रहे थे, यहाँ पे रेलवे लाइन बिछा रहे थे, उसके 80 साल बाद पुरातत्वविदों ने इसका परीक्षण किया और खोज के पता लगाया कि ये जो है, ये जो खंडहर जो है, इस उपमहाद्वीप की पहली जो है नगरीय सभ्यता थी। उन्होंने ये बताया कि ये जो उपमहा ये जो हड़प्पा है, इस उपमहाद्वीप का जो है पहली नगरीय सभ्यता है। उन्होंने ये भी बताया कि ये जो है हड़प्पा जो है रावी नदी के तट पे है और इन्होंने बहुत ऐसे जो डाटा है सारी दुनिया के सामने रखा। चूँकि हड़प्पा की खोज सबसे पहले हुई थी, तो ये आपको जितना भी एरिया देखने को मिल रहा है ये जो है क्या कहलाता है, ये हड़प्पा सभ्यता कहलाता है। यहाँ गुजरात में भी मिलेगा, राजस्थान में भी मिलेगा आपको, हरियाणा में मिलेगा, पंजाब में मिलेगा, जम्मू कश्मीर में मिलेगा और ऊपर अफगानिस्तान में भी इसके कुछ एरिया मिलते हैं, पाकिस्तान में भी मिलता है। तो ये जो पूरा एरिया है ये क्या कहलाता है, हड़प्पा सभ्यता कहलाता है। और आज हड़प्पा के जो मैक्सिमम स्थल है वो पाकिस्तान में पड़ते हैं। अब बात करते हैं इन नगरों में क्या विशेषता थी। ये आपको दिख रहा है महान स्नानागार है जो मोहनजोदड़ो से मिला है। इसमें दोनों तरफ से चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई हुई हैं। इन नगरों में कई ऐसे हिस्से थे जो दो या दो से अधिक हिस्सों में विभाजित थे। प्रायः पश्चिमी भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पे बना था, पूर्वी भाग बड़ा था लेकिन निचले इलाके में था।
इसमें क्या था कि जो पश्चिमी भाग था छोटा था लेकिन ऊपर था, और जो पूर्वी भाग था बड़ा था लेकिन नीचे था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा और निचले हिस्सों को उन्होंने निचला नगर कहा। दोनों दीवारें चार दीवारी या जो दोनों दीवारों के जो चार दीवारियां हैं पक्की ईंटों की बनाई जाती थी। इसकी ईंटें इतनी अच्छी तरह से पकी हुई है कि हजारों साल बाद भी इनकी दीवारें जो है खड़ी है। दीवारें बनाने के लिए ईंटों की चिनाई की इस तरह की करते थे कि दीवार खूब मजबूत बने। आज हम जैसे ईंट चिनाई करते हैं तो उसमें मोटार लगा देते हैं ताकि बॉन्डिंग अच्छा हो और दीवार मजबूत हो। और देखिए उस टाइम में भी उन्होंने ऐसा टेक्नोलॉजी डेवलप कर लिया था, उनका ऐसा मानना था कि हमें ऐसा बनाना है ताकि इसे कोई तोड़ ना सके, ये टिका रहे। और उन्होंने ये भी महसूस किया कि इसकी जो ईंटें हैं वो पक्की होनी चाहिए, जो चार दीवारी है पक्की ईंटों की बनानी चाहिए ताकि हमारा जो बिल्डिंग है, भवन है, वो काफ़ी मजबूत हो। कुछ नगरों के नगर दुर्ग, जो नगर में कुछ नगर दुर्ग में जो है कुछ खास इमारतें बनाई जाती थी। जैसे आपने ऊपर देखा महान स्नानागार, महान स्नानागार आपने देखा, ये एक विशेष इमारत ही है। यहाँ पे लोग विशेष सामरिक महोत्सव पे आके यहाँ पे क्या करते थे, स्नान करते थे। यहाँ पे चूंकि पानी भरने के लिए ट्यूबवेल वगैरह का सिस्टम नहीं था तो लोग कुएं से इसमें पानी भरते थे। आज हमारे लिए ट्यूबवेल, मोटर बहुत ऐसे जगह है, टेक्नोलॉजी है जहाँ से हम पानी आसानी से निकाल लेते थे, लेकिन उस ज़माने में वो लोग कुएं से पानी निकाल के उसको भरते थे। मिसाल के तौर पे मोहनजोदड़ो में खास तालाब बनाया गया जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार का, जैसे हमने देखा कि जो पुरातत्वविद है मोहनजोदड़ो के जो स्नानगार है उसको महान स्नानागार का। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया, जैसे आज भी हम लोग इसका यूज करते हैं। इसमें पानी के रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाते हैं। आज भी हम वाटरप्रूफ बनाने के लिए उसमें कई तरह के टेक्नोलॉजी लगाते हैं, कई तरह के जो है एक्सपेरिमेंट करते हैं जिससे उसे वाटरप्रूफ बनाया जाए। वो तब उन्होंने विकसित कर लिया था। इस सरोवर में दोनों तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई है। हमने ऊपर दिखाया आपको कि हाँ, आपने चित्र में देखा कि दोनों तरफ से उसमें जो है चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ है। इसमें पानी भरने के लिए लोग कुएं से पानी भरते थे, कुएं से पानी निकाल के इसमें भरते थे और उपयोग करने के बाद खाली कर देते थे। जैसे हम आज नाला वगैरह बनाते हैं ना, जिससे पानी आसानी से निकल जाए। यहाँ पे लोग विशेष जो है विशेष नागरिक विशेष अवसरों पे स्नान करते थे। कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिले हैं जहाँ संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे। आज भी हम देखते हैं कि हमारे यहाँ जब महोत्सव वगैरह होता है तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे अग्निकुंड बनाते हैं ताकि क्या करें, हवन वगैरह करते हैं।
हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल से कुछ अन्नागार मिले हैं, जहाँ पे जो है बड़े बड़े भंडार गृह मिले हैं, यानी वहाँ पे आपको अन्न वगैरह जो है उसको सुरक्षित रखने के लिए, उसको स्टोरेज करने के लिए उन्होंने भंडार गृह बनाए। अब देखते हैं भवन, नाले और सड़कें वहाँ की कैसी थी। यहाँ पे आप चित्र देख सकते हैं हड़प्पा का। यहाँ पे ये आपको नाले दिख रहे हैं, यहाँ पे ये कुआं है, ये सड़कें आपको दिख रहा है। इन नगरों के घर आमतौर एक या दो मंजिल हुआ करते थे, यानी वे लोग आज भी आप देखते हैं कि आज तो बहुत मंजिलें बिल्डिंग आपको मिलेंगी, लेकिन उस टाइम वो लोग एक या दो मंजिल के ही घर बनाते थे। घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। आज भी हम ये काम करते हैं। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार होता है, ये काम आज भी हम करते हैं कि अलग से सेपरेट बाथरूम बनाते हैं। कुछ घरों में कुएं भी होते थे, हम सेपरेट अपना मोटर वगैरह या झरना वगैरह भी लगा लेते हैं अपना सेपरेट। कई नगरों में ढके हुए नाले थे। अब देखिए हमारे यहाँ क्या है कि आज भी हम नाले खुले छोड़ देते हैं, लेकिन उस ज़माने में उन्होंने नाले को क्या कर दिया था, ढक के रखा था। हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह जाए। ये काम हम आज भी करते हैं, लेकिन हमारा आज भी उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ है। हम बहुत जगहों पे देखते हैं कि हमारे यहाँ नाले में जो है पानी रह जाता है, वहाँ पे नाले इस तरह से खुले रहते हैं, उस पर ढका हुआ नहीं रहता है, बहुत जगहों पे आपको मिलेगा। अक्सर घरों की नालियाँ जो थी उन्होंने सड़कों के नालियों से जोड़ दिया था। वो उनका क्या काम था कि जैसे घर से जो पानी निकल रहा है उसको सड़क वाले जो नाली है उसमें जोड़ दिया और घर के पानी को सड़क के नालों में मिला दिया और उसके बाद वे जो है बड़े नालों में मिल जाते थे। आप ऐसा आपको सिस्टम हमारे यहाँ जो शहरों में है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई जैसे शहर हैं, वहाँ पे बेंगलुरु जैसे शहर शहर है, वहाँ पे आपको ये सिस्टम मिलेगा। नाले के ढके होने के कारण देखिए वे नाले को ढक के रखते थे। जगह जगह पे उन्होंने मेन होल बनाए थे जिसके ज़रिए वे उनकी देखभाल करते थे। अगर कहीं पे कूड़ा फंस गया, कुछ फंस गया तो मेन होल के ज़रिए वहाँ से जाके उसको साफ कर सकते हैं। घर के नाले, सड़कें का निर्माण वो लोग क्या करते थे, योजनाबद्ध तरीके से एक साथ ही क्या करते थे। अभी हमारे प्रधानमंत्री जी ने, माननीय जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने एक सिस्टम, एक योजना लाया है, गति शक्ति योजना। उसमें आपको एक साथ ही हर चीज़ के लिए योजना बनानी पड़ेगी। अगर आप सड़क निकाल रहे हैं तो वहाँ पे अगर आपको लगता है कि यहाँ पे इन फ्यूचर केबल बिछानी है, नाले बनाने हैं, ऐसा नहीं कि एक बार नाले बनाए, एक बार एक आप उसको सड़क खोदना स्टार्ट किए, फिर एक बार बन जाए तो फिर से आपने मेट्रो बनाने के लिए उसे खोदना स्टार्ट कर दिया, तो ऐसा नहीं है। वो आपको एक बार ही प्लानिंग करनी पड़ेगी और सब काम एक साथ करना होगा। ये काफ़ी अच्छी पहल है।
अब हम बात करते हैं नगरीय जीवन के बारे में। वहाँ का नगरीय जीवन कैसा था? हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती होगी, ऐसा मानना है कि वहाँ पे काफ़ी हलचल रहता होगा। यहाँ पर ऐसे लग, लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतों इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक थे। ऐसा मानना है कि वहाँ पे हलचल बहुत ज़्यादा रहती होगी और वहाँ के कुछ खास लोग जो योजना बनाने में जुटे होंगे कि हाँ यहाँ पे कैसे इमारतें बनेंगी, यहाँ पे कैसे नाले बनेंगे, यहाँ पे क्या काम करना है, यानी जो प्लानिंग करने का जो काम था एक कुछ विशेष लोगों का था और वे संभवतः यहाँ के शासक थे। लेकिन वे शासक आज के शासक नहीं थे कि हाँ बड़ी सेना रख लिए, लंबे लंबे <clears throat> युद्ध लड़ रहे हैं, बड़े जगहों को जीत रहे हैं। यह भी संभव है कि ये शासक लोगों को दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर एवं अनुपयोगी चीज़ मंगवाते होंगे। ऐसा पॉसिबल है कि वहाँ पे जो शासक है वहाँ के, वो लोगों को भेजते होंगे कि आप जाइए, लंबी लंबी यात्राएं कीजिए, धातु लाइए, बहुमूल्य पत्थर लाइए, अन्य उपयोगी चीज़ें लाइए। ऐसा इसलिए क्योंकि हड़प्पा में बहुत ऐसे जो पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं वो अलग अलग एरिया से हैं। जैसे कुछ ईरान से मिले हैं, कुछ अफगानिस्तान से मिले हैं, कुछ <clears throat> आपको यूनान वगैरह से मिले हैं। ऐसा इसलिए कि उनको लगता होगा कि जो शासक लोग हैं खूबसूरत मन को चांदी से बने आभूषणों जैसे कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे, उन्हें पसंद होगा। जैसे आज भी आप देखते हैं ना, लोग सोने का, चांदी का आभूषण पहनने का बहुत शौक रखते हैं। इन नगरों में लिपिक भी होते थे। इन नगरों में लिपिक होते थे जो मुहरों पे तो लिखते ही थे और शायद अन्य चीज़ों पे भी लिखते होंगे। ऐसा मानना है कि यहाँ पे लिपिक भी थे जो मुहर पे भी तो लिखते ही थे, कुछ और चीज़ों पे भी लिखते होंगे जो बच नहीं पाए। तो आप पूछेंगे जब नहीं बच पाई तो कैसे पता चला? क्योंकि उसके हमें मोल्ड मिले हैं, यानी जिस मोल्ड में उन्हें ढाला जाता है वो मोल्ड मिले हैं। जैसे आज हम आप देखते हैं ना, बहुत लोग अपना स्टाम्प बनवाते हैं, अपना मुहर बनवाते हैं। ऐसा मानना है पुरातत्वविदों का, इतिहासकारों का, कि शिल्पकार जो है नगर में स्त्री पुरुष भी थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीज़ बनाते होंगे। जैसे आप हमारे यहाँ देखते हैं ना, फैक्ट्रीज वगैरह हैं जहाँ पे आज महिलाएं और पुरुष भी काम करते हैं, तो ऐसा उस टाइम भी पॉसिबल था। लोग लंबी यात्राएं भी करते थे और वहाँ से उपयोगी वस्तुएं भी लाते थे और साथ ही लाते थे सुदूर देशों के सुदूर देशों के किस्से कहानियाँ। जैसे आज भी आप देखते हैं ना कि हम हमारे यहाँ के ब्लॉगर वगैरह कहीं जाते हैं, घूमने जाते हैं और वहाँ की कहानी बताते हैं, वहाँ से ये लाते हैं कि हाँ यहाँ पे ये फेमस है, यहाँ पे ये फेमस है, यहाँ पे ये चीज़ है, ये घूमने वाली चीज़ है। तो उस टाइम भी ये माने बहुत ज़्यादा प्रचलन में था। आपको वहाँ पे मिट्टी के बने कई खिलौने मिलेंगे जिससे बच्चे खेलते होंगे। ऐसा मानना है। मिट्टी के खिलौने से कौन खेलते होंगे? बच्चे ही खेलते होंगे। जैसे हमारे यहाँ आज बच्चे खेलते हैं तो उस टाइम भी वो बच्चे खेलते होंगे।
अब बात करेंगे नगर और शिल्प के बारे में। नगर और शिल्प के बारे में हम बात करेंगे कि वहाँ पे जो नगर है और शिल्प है उनके बीच कैसा संबंध था। देखिए, पुरातत्वविदों को जो भी चीज़ें वहाँ पे मिली हैं उसमें से अधिकतर क्या है, पत्थर है, शंख है, तांबे, कांसे, सोने, चांदी जैसे धातुओं के बनाई गई थी। यानी उसमें जो भी है वो क्या था, पत्थर के बनाते थे, पत्थर जो थे, शंख थे, तांबे, कांसे, सोने, चांदी जैसे ये धातुएं से बनाई गई थी। तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। आपको तांबे के वहाँ पे बर्तन के साक्ष्य मिले हैं, कांसे के औजार मिले हैं, हथियार भी मिले हैं, गहने भी मिले हैं और बर्तन भी मिले हैं। सोने और चांदी के गहने और बर्तन पाए जाते हैं थे। आज भी आपको सोने और चांदी के बर्तन मिलेंगे, उस टाइम भी मिला करता था। यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुएं में मन के बाट और फलक है। वहाँ पे आप आपके बुक में एक चित्र दिया हुआ है, आप देखेंगे बाट भी काफ़ी अच्छे हैं तरीके के मिलेंगे आपको, कुछ मन के मिलेंगे, कुछ फलक भी मिलेगा। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मुहरें बनाते थे। जैसे आज हमारे यहाँ जो है आप प्लास्टिक का देखेंगे, रबड़ का मुहर देखेंगे, वे लोग क्या करते थे, पत्थर का मुहर बनाते थे। इन आयताकार मुहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिलते थे। जैसे हमारे यहाँ कुछ लोग अपना नाम लिखवाते हैं तो वो क्या करते थे, जानवरों के चित्र लगाते थे। उन्हें लगता है जानवरों से काफ़ी प्रेम था। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। जो चित्रित धूसर मृत भांड है वो हड़प्पा की काफ़ी फेमस, जो अब तक जो वहाँ पे साक्ष्य मिले हैं, पुरातत्व साक्ष्य मिले हैं, उसमें से काली जो है ना लाल मिट्टी के जो बर्तन हैं वो काफ़ी फेमस है। संभवतः सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी, ऐसा मानना है पुरातत्वविदों को। वहाँ पे जो साक्ष्य मिले हैं कार्बन फोर्टीन पद्धति से, जो लगभग जो है सात हजार साल पहले के जो है कपास की खेती के साक्ष्य बताते हैं। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़े के अवशेष, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन तथा कुछ अन्य तांबों की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। यानी कपड़े के जो साक्ष्य मिले हैं, एक तो चांदी के फूलदान के जो ढक्कन है उस पे था और कुछ अन्य वस्तुओं में जो है मिले हुए हैं, लगे हुए हैं। मिट्टी के जो पक्की मिट्टी तथा फेन से बनी तकलियाँ सूत कताई संकेत देती है। यानी पक्की मिट्टी तथा फेन से बनी तकलियाँ सूत कताई के संकेत देते हैं। यहाँ यानी वहाँ पे जो है सूत कताई भी होती थी। जो पक्की मिट्टी तथा फेन से जो बनी तकलियाँ है वो क्या करते हैं, सूत कताई के जो है संकेत देते हैं। इसमें से अधिकतर वस्तुओं का निर्माण विशेषज्ञों ने किया। ऐसा मानना है कि इसमें से जो मैक्सिमम चीज़ है वो विशेषज्ञों ने किया। विशेषज्ञ उन्हें कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाते हैं, बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेते हैं, जैसे पत्थर तराशना, मन के चपका चमकाना या फिर मुहरों पर पिचकारी करना। यानी हम सभी जानते हैं हमारे यहाँ स्पेशलिस्ट होते हैं, जैसे कृषि विशेषज्ञ हो गए, चिकित्सक विशेषज्ञ हो गए, तो उस टाइम भी उनके कुछ विशेषज्ञ होंगे जो स्पेशलिस्ट थे, जो खास वस्तुएं बनाते थे। हमें पता नहीं कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे काम में प्रशिक्षण हासिल करते थे या फिर केवल महिलाएं ही। देखिए, ऐसा उन्हें कुछ साक्ष्य नहीं मिला है कि हाँ ये काम सिर्फ पुरुष करते थे या सिर्फ महिलाएं करते थे, लेकिन ऐसा मानना है कि ये दोनों मिलके ही ये, ये काम जो है करते थे, दोनों ही इसमें महारत हासिल की थी। देखिए, पत्थर और शंख जो है, फेंस क्या होता है, पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पे पाए जाते हैं, लेकिन फेंस को कृत्रिम तरीके से तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण में को गोंद में मिलाकर उससे वस्तुएं बनाई जाती थी। उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी परत के रंग प्रायः नीले या हल्के समुद्री हरे होते थे। कहने का मतलब है वहाँ पे जो फेंस बनता था वो कृत्रिम तरीके से तैयार किया जाता था और उसको जो है ना बालू के बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण में गोंद में चूर्ण को गोंद में मिलाकर उसे वस्तुएं बनाए जाते थे। और ये जो है ना इसमें एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी और इन चिकनी परत का जो रंग होता था या तो नीले होता था या हल्के समुद्री हरे रंग के होते थे। वहन से चूड़ियों और मनके, बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। ये एक वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो आज रहने देते हैं। ये इसका पार्ट वन है, इसका पार्ट टू भी लाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। इसका दूसरा पार्ट भी लाते हैं कि हाँ इसका दूसरा पार्ट देखेंगे हम।